जितेंद्र यादव छत्तीसगढ़ कैडर के 2019 बैच के IAS अधिकारी हैं। वे मूल रूप से हरियाणा के रेवाड़ी जिले के रहने वाले हैं। छोटे से गांव से स्कूली शिक्षा पूरी करने वाले जितेंद्र यादव IAS बनने से पहले IPS रह चुके हैं। इंजीनियरिंग करने के बाद उन्होंने UPSC एग्जाम की तैयारी शुरू की। वे पहले IPS के लिए सिलेक्ट हुए। ट्रेनिंग के दौरान उन्होंने फिर से UPSC एग्जाम दिया और IAS के लिए चुने गए। हरियाणा के रेवाड़ी जिले के करनवासा गांव के रहने वाले जितेंद्र यादव का जन्म 5 अगस्त 1990 को हुआ था। उनके पिता सुरेंद्र सिंह यादव एयरफोर्स से रिटायर होने के बाद बिजली निगम में कार्यरत थे। उनकी मां संतोष देवी गृहिणी है। जितेंद्र से बड़ी एक बहन भी है। अपने माता-पिता की दो संतानों में से जितेंद्र छोटे हैं। जितेंद्र यादव ने अपने गांव के शासकीय सीनियर सेकेंडरी स्कूल करनवासा से 10वीं तक की पढ़ाई की। फिर ढोहकी स्थित यदुवंशी स्कूल से 12वीं मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री में उत्तीर्ण की। फिर A I triple E exam crack कर NIT कुरुक्षेत्र से इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन ब्रांच में एडमिशन लिया। 2013 में इंजीनियरिंग पास आउट करने के बाद जितेंद्र का चयन एएसओ के तौर पर हो गया। उन्होंने 6 महीने तक मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी में भी काम किया। फिर UPSC एग्जाम की तैयारी के लिए नौकरी छोड़ दी। राजनीति शास्त्र और इंटरनेशनल अफेयर्स उनका UPSC के लिए वैकल्पिक विषय था। UPSC के पहले ही प्रयास में जितेंद्र यादव कठोर मेहनत के बलबूते पर साक्षात्कार तक पहुंच गए, लेकिन अंतिम चयन से चूक गए। 2016 में UPSC के दूसरे अटेम्प्ट में जितेंद्र ऑल इंडिया 622वीं रैंक के साथ IPS यानी इंडियन पुलिस सर्विस के लिए चुने गए। उन्हें हिमाचल प्रदेश कैडर और 2017 IPS का बैच मिला। IPS की ट्रेनिंग करते हुए उन्होंने फिर से UPSC की तैयारी की और अपना तीसरा अटेम्प्ट देते हुए 2018 में ऑल इंडिया 403वां रैंक हासिल किया और इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के लिए चुने गए। जितेंद्र यादव ने 26 अगस्त 2019 को IAS की सर्विस ज्वाइन की। फील्ड ट्रेनिंग के लिए उन्हें दुर्ग जिले में सहायक कलेक्टर के पद पर नियुक्ति मिली। इस दौरान कोविड का फेज चल रहा था। फिर वे कांकेर जिले के भानु प्रतापपुर में एसडीएम बने। एसडीएम रहने के दौरान उन्होंने कोरोना वैक्सीनेशन के लिए अच्छा काम किया। कांकेर के बाद वे जशपुर जिले के सीईओ बने। जशपुर में उन्होंने नरेगा में दिव्यांगों को रोजगार देने और शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा काम किया। फिर वे रायगढ़ जिला पंचायत के सीईओ बनकर आए। सीईओ रहने के दौरान उनका काम प्रधानमंत्री आवास योजना में सराहनीय है। उनका जिला रायगढ़ प्रधानमंत्री आवास योजना में टॉप 5 जिलों में से एक है। IAS Jitender Yadav को किताबें पढ़ने का बहुत शौक है। Bureau report, NPG news.